हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आपके सामने यहाँ पे दो ब्रेसलेट आपको दिखाई दे रहे हैं, ये ब्रेसलेट नंबर वन और ये है ब्रेसलेट नंबर टू। आपको जो ब्रेसलेट अच्छा लग रहा है आज के संदेश के लिए तो वो आप चुन लीजिए, फिर हम देखते हैं आज का क्या संदेश है आपके लिए। तो स्टार्ट करेंगे जिन लोगों ने भी ये ब्लैक कलर का ब्रेसलेट चुना है आज के संदेश के लिए, देखते हैं आपके लिए क्या संदेश है, आज के दिन के लिए क्या संदेश है। उम्मीद करते हैं कि आपको सुबह का संदेश पसंद आ रहा होगा। सुबह छः बजे रोज आपको मेरे चैनल पे मिल जाता है। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि डेली ये संदेश आपको सुबह छः बजे मिल जाएगा। तो जब भी आप सो के उठे, ऐसा नहीं है कि आप सुबह जल्दी उठते हैं तभी आप देखें, अगर आप सुबह बारह बजे भी उठते हैं तब भी आप जाके देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपकी पसंद है कि आप चाहे जब उठे, लेकिन आप चाहते थे कि साईं बाबा का संदेश, सुबह का संदेश आपको मिले, इसलिए फिर से मैंने इसे स्टार्ट किया। आइए देखते हैं जिन लोगों ने भी ब्लैक कलर का ब्रेसलेट चुना है, आपके लिए एक संदेश आ रहा है, रंज और आनंद। रंज और आनंद, उदासी और खुशी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो अभी मुझे लग रहा है आपके जीवन में बहुत अच्छा समय नहीं चल रहा है, आप बहुत उदास हैं इस समय और इंतजार कर रहे हैं कि कितना जल्दी आपके जीवन में जो भी परिस्थितियां अभी चल रही हैं वो बदल जाएं और जल्दी से अच्छा समय आपके जीवन में आए। मुझे ऐसा लग रहा है जरूर कुछ ऐसा आपके लाइफ में हुआ है जिससे आप बहुत परेशान हो गए हैं और वो अभी जल्दी आपके जीवन में हुआ है। तो आपके लिए संदेश निकल रहा है कि रंज और आनंद, उदासी और खुशी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अगर हमने खुशियां देखी हैं, हम खुश रहे हैं, जीवन ने हमें बहुत खुश रखा भी है, तो आपको दुख से शिकायत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो भी आना है जीवन में, क्योंकि आपको भी पता है कि सुख दुख जीवन में आते जाते रहते हैं। तो इस समय का सामना कीजिए, इस परिस्थिति का सामना कीजिए पॉजिटिव, ठीक है, पॉजिटिव सोच के साथ, एक सकारात्मक सोच के साथ सामना कीजिए। बहुत जल्दी वो भी समय बदल जाएगा जो आप चाह रहे हैं। आइए देखते हैं और क्या संदेश है। मौन, मौन की भाषा सीखिए, हजार शब्दों से भी ज्यादा वो कारगर है। तो आपको इस समय मौन की भाषा सीखनी है, मौन रहिए। हो सकता है कि आप कुछ ऐसा बोल जा रहे हैं इस समय, या फिर लोगों से कुछ ऐसा कह जा रहे हैं जो आपके लिए आगे चल के थोड़ा सा दिक्कत पैदा करेगा, आपके लिए अच्छा नहीं है। तो बहुत ज्यादा किसी को समझाने की को, कोशिश भी ना करेगा। कुछ आपके लाइफ में ऐसा हुआ है जिससे आप, आपने कुछ गलती नहीं की है लेकिन फिर भी लोग आपको गलत समझ रहे हैं, या फिर कुछ ऐसा हो गया है जिससे लोग आपका, आप पे विश्वास नहीं कर रहे हैं और आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो बिल्कुल ना करें। इस समय आपको मौन रहने की आवश्यकता है, आज के दिन भी और साथ में आने वाले कुछ समय तक के लिए भी आपके लिए संदेश आया है। आइए और देख लेते हैं क्या संदेश हमें मिलता है यहाँ से।
प्रकाश बनिए, औरों के जीवन की आशा बनिए और भरोसा बनिए। तो आपको प्रकाश बनना है, जैसे एक प्रकाश आपके जीवन को रोशन करता है, ऐसी आपकी सोच होनी चाहिए कि आपको एक प्रकाश की भांति बनना है, अपने आप को इतना सफल बनाना है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं सोचना है, नकारात्मक नहीं सोचना है, बहुत ज्यादा लोगों से बोलना भी नहीं है कि ना अपने बारे में सफाई देनी है, ना ही अपनी बढ़ाई करनी है। होता है ना, कई लोग की आदत होती है, लोग कहते हैं कि मैंने तो ये किया वो किया। ये समय वो नहीं है कि लोग आपको समझेंगे, तो अच्छा होगा कि आप ना बोलें, ठीक है। आइए देखते हैं जिन लोगों ने भी ये ब्रेसलेट चुना है व्हाइट कलर का आज के संदेश के लिए। आपके लिए है भरोसा, श्रद्धा और सब्र, ठीक है। धैर्य रखिए, धीरे धरिए, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतजार कीजिए और भरोसा रखिए। देखिए, भरोसा रखना है जीवन में आपको ईश्वर के प्रति। ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोई चीज आपने मानी है या ईश्वर से कोई चीज आपने प्रार्थना में की है कि मुझे ये चीज चाहिए और आपको वो चीज नहीं मिल रही है, कोई काम कर रहे हैं जिसमें सफलता नहीं मिल रही है, आपका जो सब्र है वो खोता चला जा रहा है, तो ये अच्छा नहीं है, ठीक है। आप भरोसा भी रखिए, अपने आप पे रखिए, ईश्वर पे रखिए कि जो चीज आप कर रहे हैं सच्चे मन से कर रहे हैं, मेहनत से कर रहे हैं, तो उसका फल आपको जरूर मिलेगा। बस समय लग सकता है, देखिए समय का कुछ नहीं कहा जा सकता है कब तक, लेकिन अगर आपकी ईमानदारी है आपके काम के प्रति ना, तो ईश्वर जरूर देख रहे हैं, वो आपको उसका फल भी देंगे, लेकिन आपको इंतजार करना होगा। आपकी परीक्षा चलेगी, आपके सब्र की परीक्षा भी ली जाएगी इस बीच, तो सब्र रखिएगा, भरोसा रखिएगा, ठीक है। जिसने भी ये दो चीजें अपने जीवन में रख ली है ना, श्रद्धा और सब्र, उसको हर एक चीज जीवन में मिलेगी, ठीक है। आइए देखते हैं आपके लिए और क्या संदेश आ रहा है। कर्म, कर्म में कार्य भाव है, सजा नहीं। देखिए, जो भी हम कर्म करते हैं ना, उसी का फल हमें देखने को मिलता है। कभी कभार लोग कहते हैं कि मैम मैंने तो कोई भी बुरा काम नहीं किया था, फिर मुझे लाइफ में इतना दुख क्यों है? कोई बात नहीं है, अभी आप दुखी हैं ना, आगा, आगे का जो जीवन आपका होगा ना वो बहुत अच्छा है आपका। यही होता है ना, जो या तो आप पहले सुख भोग लीजिए, ठीक है, फिर आगे चल के तो आपको देखना ही देखना है। लेकिन अगर आप अभी दुख भोग रहे हैं, अगर आपके जीवन में अभी दुखी दुख है ना, तो यकीन मानिएगा, गारंटी के साथ मैं आपको कह सकती हूँ, आगे का जीवन आपका बहुत सुखी रहने वाला है। तो अभी ये समय आपके लिए है, अपना अच्छा कर्म कीजिए, चाहे वो कर्म आपको कितना भी कष्ट क्यों ना दे रहा हो, चाहे आपको कितनी भी कड़ी मेहनत क्यों ना करनी पड़े। पर जैसे ऐसा अक्सर होता है ना कि जो स्टूडेंट होते हैं उनको बहुत शिकायत होती है कि हम इतना पढ़ते हैं, हम थक जाते हैं पढ़ते पढ़ते। तो ये जो आपका कर्म है ना, यही चल के आपको सुख देगा आगे चल के। अभी आप जितनी कड़ी पढ़ाई कर सकते हैं करिए, अभी कितनी कड़ी मेहनत कर सकते हैं करिए, आगे चल के यही सब चीजें आपको जितना आपने कष्ट भोगा ना, इसका दुगना ही आपको सुख मिलेगा। तो अभी अपने अच्छे कर्म कीजिए, अभी आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई पे फोकस कीजिए, चाहे आपको एक घंटा सोने को मिल रहा हो तो एक घंटा ही सोइए, लेकिन पढ़ाई कीजिए।
ठीक उसी तरह अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसके लिए कितना अच्छा आप कर सकते हैं वो काम कीजिए। जितना ज़्यादा अपने आप को आप इस समय कष्ट देंगे ना कर्म के प्रति, बस यकीन मानिए वही सारा फल आपको आगे चल के मिल जाएगा। तो जो भी हम करते हैं वही हमारा रिजल्ट है। तो आप अपना रिजल्ट जैसा चाहते हैं वैसा काम कीजिए। अब ये आपके ऊपर है कि आप क्या चाहते हैं जीवन में। आइए देखते हैं, जिन अभी तो एक संदेश और देख लेते हैं, फिर आज का संदेश हमारा समाप्त हो जाएगा। धारणाएं ना बनाएं, ठीक है, धारणाएं अनुमानों से अपने मन को मुक्त रखें। देखिए अक्सर ऐसा होता है ना कि हम लोगों के प्रति या परिस्थिति के प्रति या कोई काम स्टार्ट करते हैं उसके प्रति पहले से ही धारणा बना के रख लेते हैं कि ये काम ऐसा हो जाएगा, नहीं ये काम मैं नहीं कर पाऊंगा, इस काम में ये तो इतना समय लगेगा। पहले से किसी चीज़ को मत सोचिए। देखिए थोड़ी बहुत चीज़ों को आप सोच सकते हैं कि अगर हमने कोई कोई काम स्टार्ट किया, कोई बिजनेस स्टार्ट किया, उसमें कितना पैसा लगेगा, ये कर लिया हमने। अगर आप उसका रिजल्ट भी सोच के बैठ लेंगे तो आप जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो इतना ज़्यादा भी नहीं सोचना चाहिए। सोचिए, एक उदाहरण के तौर पे मैं आपको कह दूं कि अगर आप मान लीजिए आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, ठीक है, आपको मेडिकल के क्षेत्र में पढ़ाई करने जाना है, लेकिन आपने इंटर पास किया, आपके कुछ सब्जेक्ट हैं जो आपको सही से नहीं आते हैं। अभी आप सोच लें कि सब्जेक्ट मुझे नहीं आते हैं, मैं कैसे जाऊं मेडिकल के क्षेत्र में, लेकिन मेरा मन कह रहा है कि मैं मेडिकल करूं, मेरी फैमिली चाहती है, मेरा सपना है कि मैं डॉक्टर बनूं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मेरी वीक हैं, मुझे अच्छा नहीं आता है वो चीज़, ठीक है। कुछ भी मान लीजिए, जैसे हम लोग मैथ को अच्छा नहीं मानते थे, जैसे हमें मैथ नहीं अच्छी लगती थी, तो इससे ये नहीं होगा कि आपको वो चीज़ नहीं आती तो कभी नहीं आएगी, ठीक है। पहले से धारणा बना के रख लेंगे तो जब आप जाएंगे ही नहीं, आप पढ़ेंगे ही नहीं, तो वो चीज़ तो फिर आपको नहीं आएगी। ये एक उदाहरण के तौर पे मैंने आपसे कहा था। ऐसे बहुत सारे उदाहरण होते हैं जिसका अनुमान हम पहले लगा के बैठ जाते हैं। हम सोचते हैं हम कोई बिजनेस स्टार्ट करेंगे, इतना पैसा लगा देंगे, हाँ ठीक है, उसके आगे का भी हम सोच लेते हैं, अगर लगा देंगे तो नहीं चला तो क्या होगा, मुझे नहीं लगता है कि कोई मेरी दुकान पे आएगा, मुझे नहीं लगता है कि मेरी शॉप पे कोई आएगा। आपने कोई काम किया ही नहीं तो उसके बारे में पहले से ही अनुमान, इतना लंबा अनुमान नहीं लगाना चाहिए। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो यही कहने का मतलब है धारणाएं ना बनाएं, ठीक है, अपने मन में धारणाओं को जगह ना दे। जो भी चीज है अनुमान देखिए एक हद तक ठीक हो सकता है लगाना, लेकिन अब बहुत आगे का अनुमान आप लगा लें तो वो नहीं सही है, क्योंकि कल किसने देखा ये किसी को नहीं पता, ये ईश्वर के हाथ में है। आपका काम है ईमानदारी से अपने काम को करना और उसको करते रहिए, अच्छे सोच के साथ, एक अच्छे विचार के साथ, अच्छे भाव के साथ ईश्वर में आस्था रखिए। यकीन मानिए ईश्वर आपका कभी भी बुरा नहीं करेंगे, ना ही आपका कभी बुरा होगा। अगर आपने कभी किसी का बुरा नहीं किया है, कभी आपके साथ बुरा नहीं होगा। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ ओम साई राम तो आप लिखते ही लिखते हैं, साथ में ये भी बता दिया करिए कि आपको कैसा लगता है ये वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye friends.